आपको कक्षा 10 का पीयूषम् किताब से प्रश्न और उत्तर सहित वीडियो देखने को मिलेगा ऑडियो और वीडियो में। कृपया कर हमारे Chainnal को सब्स्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद। patliputrvaibhavam. बिहार राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र का हर समय महत्व रहा है। इसका इतिहास करीब ढाई हजार साल पुराना है। यहाँ धार्मिक क्षेत्र, राजनीतिक क्षेत्र और औद्योगिक क्षेत्र विशेष रूप से उल्लेखनीय है। मेगस्थनीज, फाहियान हेनसांग और इत्सिंग जैसे विदेशी यात्रियों ने अपने संस्मरणों में पाटलिपुत्र का वर्णन किया है। इस ग्रंथ में पाटलिपुत्र की महिमा का सामान्य परिचय है। प्राचीन भारतीय शहरों में से एक पाटलिपुत्र गंगा द्वारा बसाया गया एक अद्भुत महानगर बन गया। दामोदर गुप्त नामक कवि अपनी कविता कुटनीमाता में इसके बारे में कहते हैं। इतिहास बताता है कि पाटलिग्राम बुद्ध के समय में गंगा के तट पर स्थित था। यह वह जगह भी है जहां भगवान बुद्ध की कई बार मुलाकात हुई है। उन्होंने उससे कहा था कि यह गांव एक महान शहर बनेगा, लेकिन यह हमेशा झगड़ों, आग और बाढ़ के डर से ग्रस्त रहेगा। कालांतर में पाटलिग्राम ही पाटलिपुत्र के नाम से जाना जाने लगा। यूनानी राजदूत मेगस्थनीज ने अपने संस्मरणों में वर्णन किया है कि चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में नगर की सुंदरता और रक्षा व्यवस्था उत्कृष्ट थी। इस शहर का वैभव अशोक के शासनकाल के दौरान खूब फला-फूला। राजशेखर ने कवि शिक्षा पर एक प्रमुख कृति काव्य मीमांसा में सम्मानपूर्वक याद दिलाया है कि पाटलिपुत्र की प्राचीन सरस्वती परंपरा लंबे समय तक प्रचलित रही है। आंतों की बारिश हाथों की बारिश है और हाथों का गुलाबी भेड़िया है। स्वाद में सर्वोत्तम पतंजलि का यही परीक्षण हुआ और वह प्रसिद्ध हो गए। कुछ प्राचीन संस्कृत ग्रंथों जैसे पुराणों में पाटलिपुत्र का दूसरा नाम पुष्पपुरा या कुसुमपुरा के रूप में मिलता है। इससे पता चलता है कि नगर के निकट फूलों का प्रचुर मात्रा में उत्पादन होता था। पाटलिपुत्र शब्द पाटली पुष्पों की रचना के कारण भी प्रचलित है। शरद ऋतु में शहर में कौमुदी का महान उत्सव गुप्त राजवंश के शासनकाल के दौरान बहुत लोकप्रिय था। वहां मौजूद सभी लोग बहुत खुश थे। आज भी दुर्गा पूजा के मौके पर ऐसा ही समारोह आयोजित किया जाता है। यद्यपि समय चक्र के कारण मध्य युग में पाटलिपुत्र नगर का लगभग एक हजार वर्ष तक क्षय हुआ।
इसका संकेत मुद्राराक्षस जैसी कई साहित्यिक कृतियों में पाया जा सकता है। मुगल वंश के दौरान इस शहर का जीर्णोद्धार किया गया था। ब्रिटिश शासन के दौरान पाटलिपुत्र का और अधिक विकास हुआ। मध्य युग में यह शहर patna के नाम से प्रसिद्ध हुआ। यह शब्द नगर शब्द से बना है। शहर की रक्षा करने वाली देवी को आज भी पाटन देवी के रूप में पूजा जाता है। वर्तमान समय में पाटलिपुत्र patna नामक शहर बहुत बड़ा है और बिहार की राजधानी है। शहर का हर दिन विस्तार हो रहा है। गंगा नदी देश के उत्तरी भाग में बहती है। इस पर एशिया का सबसे लंबा पुल गांधी ब्रिज भी बनाया जा रहा है। शहर में एक उत्कृष्ट संग्रहालय, उच्च न्यायालय, सचिवालय, राउंड हाउस, तारा मंडल, जैविक उद्यान, मौर्य अवशेष और महावीर मंदिर है। प्राचीन patna में सिखों के धार्मिक स्थल को गुरुद्वारा के नाम से जाना जाता है, जो दसवें गुरु गोविंद सिंह का जन्मस्थान है। देश भर से तीर्थयात्री वहां दर्शन के लिए आते हैं। इस प्रकार पाटलिपुत्र ने प्राचीन काल से ही विभिन्न क्षेत्रों में अपना गौरव बरकरार रखा है और संग्रहालय में सब कुछ संकलित रूप में देखा जा सकता है। यह शहर पर्यटन मानचित्र पर महत्वपूर्ण है।